हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल priyanka's tips में। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि कैसे आप घर पर ही अपने upperlips और forehead कर सकते हैं। देखिए, इनको करवाने के लिए हमें पार्लर जाना पड़ता है और कई बार ऐसा होता है कि हमें अचानक से कहीं जाना पड़ता है, पार्लर जाने का हमारे पास टाइम नहीं होता और हमारी बड़ी-बड़ी मूछें होती हैं, तो भैया उसके लिए हम क्या करें। देखिए, इसके लिए ना ऐसे बहुत से पैक भी होते हैं जो आप घर पर बना सकते हैं, लेकिन वो आपको एक बार में प्रॉपर रिजल्ट नहीं देते। वो एक फुर्सत का काम होता है कि आपने हफ्ते में दो तीन बार उसको अप्लाई किया है, तब जाकर आपके facial hair रिमूव होते हैं। और मैं यहाँ पर आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि कैसे आप 10 मिनट में अपने upperlips और forehead दोनों ही घर पर बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि उसके लिए हमें किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। देखिए, उसके लिए आपको चाहिए इस तरह की वैक्सिंग स्ट्रिप्स। मेरे पास यहाँ पर वीट की है, आप चाहें तो किसी भी ब्रांड की ले सकते हैं। मार्केट में बहुत ही अलग-अलग ब्रांड की मिल जाती हैं। आपको केमिस्ट पे या कॉस्मेटिक की शॉप पर आपको ये बहुत ही ईजिली मिल जाएंगी। इसको यूज़ करने के लिए सबसे पहले हमें इसके तीन चार छोटे-छोटे टुकड़े कर लेने हैं। इतने इतने टुकड़े करने हैं ताकि हम इसको ईजिली अप्लाई कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं कि इसको अप्लाई कैसे करना है।
सबसे पहले हम अपने पसीने को सुखाएंगे, क्योंकि जब हम वीडियो बनाते हैं तो हमारा एसी और फ़ैन दोनों ऑफ होते हैं, जिसकी वजह से हमें स्वेटिंग बहुत ज़्यादा होती है। तो मेरे पास यहाँ पर निविया का पाउडर है, आपके पास जो भी हो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो अच्छी तरीके से मैं पूरे forehead पर इसको लगा लूँगी ताकि जो मेरा पसीना है वो अच्छी तरीके से सूख जाए। उसके बाद वैक्सिंग स्ट्रिप्स को इस तरीके से रब करना है और जहाँ से आपको अपने हेयर रिमूव करने हैं वहाँ पर इसको अप्लाई करना है। दो से तीन बार मैं इसको रब करूँगी और अपने हेयर के अपोजिट डायरेक्शन की तरफ इसको खींचते हुए निकाल देंगे। तो आप देख सकते हैं कि एक बार में ही कितने सारे हेयर जो हैं वो रिमूव हो गए हैं। इधर मेरे बहुत सारे हेयर आते हैं तो मुझे यहाँ पर दो से तीन बार इसको अप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि एक बार में ये पूरी तरह से रिमूव नहीं हो पाते हैं। एक ही स्ट्रिप्स को मैंने यहाँ पर दो से तीन बार अप्लाई किया है, तो आप भी इसको दो से तीन बार यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं अभी भी यहाँ के हेयर पूरी तरह से रिमूव नहीं हुए हैं। मुझे यहाँ पर दोबारा से पाउडर अप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है और पसीना बार-बार आ जाता है। तो यहाँ पर दोबारा से मैं थोड़ा सा पाउडर और अप्लाई कर लेती हूँ और उसके बाद दूसरी स्ट्रिप से अपने ये जो छोटे-छोटे हेयर रह गए हैं इनको रिमूव कर लूँगी। इसके बाद मैं पूरे forehead पर इसको अप्लाई करके अपने जितने भी forehead पर हेयर हैं उनको रिमूव कर लूँगी ताकि मेरा जो forehead है वो अच्छी तरीके से क्लीन हो जाए और थोड़ा सा ग्लो करने लगे। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आप घर पर बहुत ही ईजिली अपने forehead को क्लीन कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने पूरी तरीके से अपने forehead को क्लीन कर लिया है। अब हम आते हैं upperlips पर। upperlips पर भी इसी तरीके से पाउडर को अप्लाई करना है और मैंने यहाँ पर आप देख सकते हो कितनी छोटे-छोटे जो है टुकड़े काट लिए हैं ताकि बहुत ही अच्छी तरीके से मेरे upperlips क्लीन हो जाएं। तो यहाँ पर मैंने टंग लगा ली है अपनी और इस तरीके से हम अपने upperlips पे जो हेयर हैं उनको क्लीन कर लेंगे। दो बार अप्लाई करेंगे, दो बार अप्लाई करने पर ये पूरी तरीके से क्लीन हो जाएगा।
तो अब हम दूसरी साइड करेंगे, दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से कर लेंगे। पाउडर लगाने के बाद स्ट्रिप्स को अप्लाई करेंगे और उसके बाद दो तीन बार इसको रब करते हुए अपोजिट डायरेक्शन की तरफ इसको खींच कर निकाल देंगे। इसमें दे रखे होते हैं क्लीनिंग वाइप्स, जिससे हम इसको क्लीन कर सकते हैं। जो स्ट्रिप्स की चिपचिपाहट होती है वो इससे बहुत ही अच्छी तरह क्लीन हो जाती है। लेकिन इसमें ट्वेंटी स्ट्रिप्स दे रखी होती हैं और जो वाइप्स के पैकेट हैं वो दो ही दे रखे होते हैं, इसलिए मैं इनको थोड़ा-थोड़ा यूज़ करती हूँ। तो मैंने थोड़ा सा टुकड़ा इसका फाड़ के और अच्छी तरीके से इसको क्लीन कर लूँगी अपने foreheads को और upperlips को, ताकि जो इसकी चिपचिपाहट है वो अच्छी तरीके से क्लीन हो जाए। और आपको दिखाई दे रहा होगा जब मैंने वीडियो बनाना स्टार्ट किया था स्टार्टिंग में, तब आप देखना कि मेरे जो forehead पर कितने सारे हेयर थे और अब सारे के सारे क्लीन हो गए हैं और अच्छा खासा ग्लो जो है मेरे फेस पे आ गया है। तो अच्छी तरीके से मैंने क्लीन कर लिया है forehead भी और upperlips भी। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। Thank you, thank you for watching.